हाँ जी, नमस्कार, स्वागत और अभिनंदन आप सभी का। आज से हम बिल्कुल एक नया सेगमेंट शुरू करने जा रहे हैं, यानी कि जितने भी आरपीसी द्वारा जो एग्जाम कंडक्ट करवाए गए हैं उन सभी पेपरों का हम solution करेंगे। और पेपरों का जो solution करेंगे वो बिल्कुल नवीनतम पैटर्न पर आधारित होगा, क्योंकि पुराने पेपर हैं और नवीनतम पैटर्न पर, जैसे आप सभी जानते हैं कि हम राजस्थान में पहले 33 जिले और 7 संभाग पढ़ा करते थे, अब आप 50 जिले और 10 संभाग पढ़ते हैं। तो उसी आधार पर जो पुराने पेपर हो रखे हैं उनका बिल्कुल नवीनतम पैटर्न पर आधारित हम solution करेंगे। जैसे किसी पेपर के अंदर हमें देखने को मिलेगा कि क्वेश्चन है कि बेराट निम्न में से किस जिले में है, तो उस समय तो वो जो पेपर रहा है उस समय तो जयपुर लोकेशन रही है, लेकिन अब उसको हम नवीनतम पैटर्न पर सोल्व करते हुए पढ़ेंगे कि पहले जयपुर, लेकिन अब आप इसे पढ़ेंगे कोटपूतली बहरोड। तो इसी आधार पर आरपीसी द्वारा जितने भी एग्जाम कंडक्ट करवाए गए हैं उन सभी पेपरों का हम solution करेंगे। और सबसे पहले आज इस पेपर का हम solution करने जा रहे हैं वो है आपके स्कूल लेक्चरर, स्कूल व्याख्याता 2022, उससे संबंधित जो हुए हैं उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। ठीक है, लीजिए, तो ये रहा आपके स्कूल लेक्चरर का फर्स्ट पेपर, जिसके अंदर आपको पता ही है जीके एंड जीएस। ठीक है, आइए एक एक क्वेश्चन के बारे में चर्चा करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, लीजिए क्या पूछा जा रहा है। पूछा जा रहा है आपके सामने <clears throat> कि राजस्थान की किस सभ्यता को ताम्रवती नगरी के रूप में भी जाना जाता है। ऐसी कौन सी सभ्यता है जिसे ताम्रवती नगरी के रूप में जाना जाता है? ऑप्शन है आपके सामने बागोर, ऑप्शन है आहड़, ऑप्शन है बालाथल और ऑप्शन है इसवाल। देखिए, ताम्रवती नगरी की आप बात करते हैं तो आप कहेंगे सर ताम्रवती नगरी जिसे हम कहते हैं वो है आपके आहाड़ स्थल। ये जो आहाड़ स्थल है याद रखिएगा ये उदयपुर जिले के अंदर है और ये कौन सी नदी के किनारे है तो याद रखिएगा आयड़ नदी के किनारे। इसकी जो खोज है वो याद रखिएगा किसके द्वारा की गई है, अक्षय कीर्ति व्यास द्वारा उन्नीस सौ तिरपन में। जबकि उत्खनन का जो कार्य है वो याद रखिएगा एच डी सांखलिया द्वारा किया गया है, एच डी सांखलिया द्वारा किया गया है। ये क्वेश्चन तो है ही, लेकिन वर्तमान के संदर्भ में आहड़ सभ्यता से जो सर्वाधिक बार क्वेश्चन पूछा गया है वो ये है, और पूछा जाता है कि निम्न में से राजस्थान का वह स्थल जो बनास, बनास संस्कृति की सभ्यता का स्थल है, याद रखिएगा आहड़। ये कई बार क्वेश्चन आया है। तो ताम्रवती नगरी याद रखिएगा आहड़। आपको यदि यहां से पूछ लेता कि ताम्रवती या ताम्रयुगीन सभ्यता की जननी किसे बोलते हैं? ताम्रयुगीन सभ्यता की जननी। तो याद रखिएगा, ताम्रयुगीन सभ्यता की जो जननी है वो है आपके गणेश्वर। कौन सी है? गणेश्वर। गणेश्वर जिसे आप पहले सीकर जिले में पढ़ते थे, अब ये नीम का थाना जिले में है। और ये जो नीम का थाना है, याद रखिएगा, ये सीकर जिले से अलग होकर एक नवीनतम गठित जिला है। याद रखिएगा, इस जिले की जो स्थापना है वो है आपके 7 अगस्त 2023। ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो यहाँ पर जो इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपके सामने ऑप्शन नंबर दो is correct answer. याद रखिएगा आहड़। और आहड़ के बारे में दो चार बातें और भी याद रखिएगा कि यहाँ से हमें काले वे लाल मर्दभांड प्राप्त हुए हैं। मर्दभांड का तात्पर्य होता है मिट्टी के बर्तन, और उससे ये आइडिया लगता है कि आहड़ जो है वो एक ग्रामीण सभ्यता है, क्योंकि मिट्टी के बर्तनों का उपयोग आज भी किस क्षेत्र में करते हैं हम? ग्रामीण क्षेत्र में। तो आहड़ एक ग्रामीण सभ्यता है। इसके अलावा याद रखिएगा पुरुष प्रधान रही है, यानी कि पितृसत्तात्मक है, और याद रखिएगा शुंग परिवार की भी परंपरा यहाँ पर रही है। ठीक है, तो आहड़, कालीबंगा, बेराट और गणेश्वर, ये चारों ही सभ्यताएं इंपॉर्टेंट है। यहां से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, अब ये तो मैथ का है, इसको छोड़िए। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, लीजिए। क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा शासक महाराणा जगत सिंह के पश्चात मेवाड़ की गद्दी पर बैठा? देखिए आजकल जो क्वेश्चन है वो इसी सेगमेंट में पूछे जाते हैं, या तो मेवाड़, मारवाड़, आमेर, चौहान जो भी है, किसी वंश का जो प्रसिद्ध राजा रहा है उसके बाद में अगला शासक कौन बना, ऐसा क्वेश्चन आजकल ज्यादा पूछा जा रहा है। जैसा कि आपके सामने है कि निम्न में से कौन सा शासक महाराणा जगत सिंह के पश्चात मेवाड़ की गद्दी पर बैठा था? महाराणा करण सिंह, महाराणा राज सिंह, महाराणा अमर सिंह फर्स्ट या महाराणा अमर सिंह सेकंड। देखिए करण सिंह की आप बात करेंगे तो ये तो महाराणा प्रताप के पोते हैं, ठीक है, यानी कि अमर सिंह फर्स्ट के बाद में कौन बना है तो करण सिंह। अमर सिंह फर्स्ट किसके बाद में बने तो महाराणा प्रताप। अब आपके सामने दो ही ऑप्शन है, या तो आप कहेंगे सर महाराणा राज सिंह है या फिर महाराणा कौन सा है, अमर सिंह सेकंड। यहां पर पूछा गया आपके सामने कि निम्न में से कौन सा शासक महाराणा जगत सिंह के पश्चात मेवाड़ की गद्दी पर बैठा, तो याद रखिएगा इसका जो राइट आंसर है वो है आपके ऑप्शन नंबर दो, महाराणा राज सिंह। और महाराणा राज सिंह जो है याद रखिएगा इनका जो टाइमिंग रहा है वो रहा है सोलह सौ बावन से लेकर सोलह सौ अस्सी। याद रखिएगा मेवाड़ के जो महाराणा है राज सिंह, ये दो मुगल बादशाहों के समकालीन है। किन किन के? एक तो याद रखिएगा शाहजहां और एक याद रखिएगा औरंगजेब। शाहजहां और औरंगजेब। अच्छा, इसके अलावा ये भी याद रखिएगा कि शाहजहां द्वारा राज सिंह को पांच हजार की मनसबदारी दी गई, जबकि औरंगजेब द्वारा याद रखिएगा इनको छह हजार की क्या दी गई थी मनसबदारी। ये भी इंपॉर्टेंट है। और महाराणा जो राज सिंह है याद रखिएगा इन्हें एक उपाधि भी है जिसे आप पढ़ते हैं विजय कटकातु।
कौन सी उपाधि है? विजय कटकातु। और इसके अलावा याद रखिएगा इसे कहा जाता है हाइड्रोलिक, हाइड्रोलिक रूलर, ये भी इंपॉर्टेंट है। और ये महाराणा राज सिंह वही है, राज सिंह और औरंगजेब के मध्य एक विवाद हुआ था, आपको पता हो तो किशनगढ़ की राजकुमारी है जिसका नाम है चारुमती, ये भी आप सुनते हैं। तो यहाँ पर जो ऑप्शन है वो हो जाएगा आपके सामने दो is correct answer, ठीक है, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। चलिए आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है वो देखिए। क्वेश्चन नंबर है आपके सामने फाइव, लीजिए, और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और सर्वाधिक बार पूछा गया ये क्वेश्चन है, सबसे ज्यादा चर्चा में। द अर्ली चौहान डायनेस्टीज पुस्तक के लेखक कौन है? G N Mishra, Dasharath Sharma, K S Gupta या जी एच ओझा। याद रखिएगा इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर दो is correct answer, Dasharath Sharma. Dasharath Sharma से एक तो ये क्वेश्चन है पुस्तक से कि द अर्ली चौहान डायनेस्टीज, और एक क्वेश्चन याद रखिएगा डॉक्टर दशरथ शर्मा ने ही कालीबंगा जो सभ्यता है इसको हड़प्पा सभ्यता की तीसरी राजधानी बताया है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डॉक्टर दशरथ शर्मा ने कालीबंगा को कौन सी राजधानी बताया है? याद रखिएगा हड़प्पा सभ्यता की तीसरी राजधानी, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। लीजिए अगला क्वेश्चन लीजिएगा, क्वेश्चन नंबर है आपके सामने सिक्स। क्या पूछा जा रहा है? पूछा जा रहा है शासक बनने से पहले कौन किक्का के नाम से जाना जाता था? शासक बनने से पहले किक्का के नाम से कौन जाते हैं? आप सब जानते हैं कि जिनके बचपन का नाम किक्का है वो है, याद रखिएगा, महाराणा प्रताप। महाराणा प्रताप से इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखिएगा, एक तो इनका जो जन्म है वो हुआ है 9 मई 1540, याद रखिएगा, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। एक इनकी जो मृत्यु हुई है वो हुई है, याद रखिएगा, पंद्रह में। तो एक तो क्वेश्चन ये बनता है कि महाराणा प्रताप की जो मृत्यु है वो कितनी आयु में हुई थी? याद रखिएगा सत्तावन वर्ष की आयु में। ऐसा भी क्वेश्चन बनता है। एक याद रखिएगा पंद्रह के अंदर इनका राज्य अभिषेक हुआ था, राजा बने थे, तो पूछा जा सकता है कि कितनी आयु में ये राजा बने? याद रखिएगा बत्तीस वर्ष की आयु में ये गद्दी पर बैठे थे, ठीक है। राज्य अभिषेक दो बार हुआ था, एक बार तो आपके महादेव बावड़ी गोगुंदा में और दूसरी विधिवत रूप से कुंभलगढ़ में। जब दूसरी बार विधिवत रूप से हुआ था कुंभलगढ़ में तो याद रखिएगा उस समय मारवाड़ के राव चंद्रसेन भी मौजूद थे, ठीक है। एक याद रखिएगा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इन्होंने अपनी राजधानी बदली थी पंद्रह में और इन्होंने अपनी राजधानी बनाई थी चावंड को। अभी आपको पता हो एग्जाम के अंदर यही पूछा गया था कि चावंड जो राजधानी है वो महाराणा प्रताप की कितने वर्षों तक रही थी, तो याद रखिएगा पंद्रह से लेकर पंद्रह तक ये जो चावंड राजधानी है ये महाराणा प्रताप की रही, क्योंकि पिचासी में राजधानी बनी और संतानवे में महाराणा प्रताप की क्या हो गई, मृत्यु। तो आप देखेंगे पिचासी से लेकर 97 यानी कि 12 वर्षों तक चावंड जो राजधानी है वो महाराणा प्रताप की रही। तो ऐसा भी क्वेश्चन पूछा गया, याद रखिएगा, ठीक है। तो ऐसा भी पूछा जा सकता है कितनी आयु में मृत्यु हुई। और याद रखिएगा किक्का के नाम से आप जिन्हें जानते हैं वो है आपके महाराणा प्रताप, जिन्हें कहा जाता है हल्दी घाटी का शेर, हल्दी घाटी का शेर। अच्छा, इसके अलावा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और भी बात इंपॉर्टेंट याद रखिएगा कि ये जो महाराणा प्रताप हैं इनके गुरु का नाम क्या है। तो याद रखिएगा महाराणा प्रताप के गुरु का नाम है राघवेंद्र। क्या नाम है? राघवेंद्र। और इसके अलावा और इंपॉर्टेंट महाराणा प्रताप के पंडित जी कौन है? तो याद रखिएगा चक्रपाणि मिश्र। कौन है? चक्रपाणि मिश्र। बस आप मुझे एक कमेंट करके जरूर बताइएगा कि ये जो चक्रपाणि मिश्र है इनके द्वारा रचित ग्रंथ कौन से हैं, क्योंकि स्कूल व्याख्याता जैसे एग्जामों के अंदर इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। अब ये आप स्वयं मुझे कमेंट करके जरूर बताइए, ठीक है। तो यहां पर जो ऑप्शन हो जाएगा वो है आपके सामने दो is correct answer, ठीक है। लीजिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि अलाउद्दीन खिलजी ने 1311 में जालोर को जीतकर उसका नाम क्या रखा था। देखिए अलाउद्दीन खिलजी की हम बात करते हैं, यहां से तीन प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं। एक तो याद रखिएगा इनके अभियानों का क्रम काफी बार पूछा जाता है कि अलाउद्दीन खिलजी का राजस्थान में जो अभियान है उनका सही क्रम क्या है। तो याद रखिएगा सबसे पहले रणथंभौर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, रणथंभौर 1301। फिर है आपके चित्तौड़गढ़, याद रखिएगा, ठीक है। फिर है आपके चित्तौड़गढ़, और ये जो चित्तौड़गढ़ अभियान है याद रखिएगा 1303। उसके बाद में है आपके याद रखिएगा सिवाना, सिवाना है आपके 1308, ये तीन, ये 1308। और फिर है आपके जालोर, जालोर कब है तो याद रखिएगा 1311। ये क्रम पूछा जा सकता है अभियानों का। और इनमें से याद रखिएगा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एक तो इन्होंने चित्तौड़ का नाम बदलकर किया था, याद रखिएगा खिजराबाद। लेकिन आजकल क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं कि अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़गढ़ का नाम बदलकर खिजराबाद किया, इसका उल्लेख किस अभिलेख में है, तो आप याद रखिएगा ढाईबी पीर दरगाह का अभिलेख जो कि चित्तौड़गढ़ में है, तो इस अभिलेख में ये उल्लेख मिलता है। और याद रखिएगा ये जो नाम खिजराबाद किया है ये इन्होंने अपने पुत्र खिजर खां के नाम पर किया है, ठीक है, याद रखिएगा। अच्छा, सिवाना जो है याद रखिएगा इसका नाम बदलकर इन्होंने खैराबाद किया था और जालोर जीतकर इन्होंने नाम जलालाबाद किया था। तो इनके अभियानों का क्रम और इनके द्वारा जो नाम बदले गए हैं वहां से क्वेश्चन पूछा जाता है, याद रखिएगा। अलाउद्दीन जो खिलजी हैं ये दिल्ली सल्तनत के सुल्तान है और इनका टाइमिंग जो रहा है वो याद रखिएगा बारह से लेकर 1316 तक रहा है अलाउद्दीन खिलजी का। अलाउद्दीन खिलजी याद रखिएगा, जिनके बचपन का नाम है अली गुरशाप। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट याद रखिएगा। इन्हें कहा जाता है सिकंदर सानी। याद रखिएगा, द्वितीय सिकंदर कहा जाता है, सिकंदर सानी। अलाउद्दीन खिलजी के यदि प्रशासन की हम बात करेंगे तो याद रखिएगा, एक तो इन्होंने बाजार नियंत्रण प्रणाली, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, कौन सी? बाजार नियंत्रण प्रणाली, यानी कि एक देश एक दाम, याद रखिएगा। इसके अलावा याद रखिएगा घोड़े दागने की परंपरा और सैनिकों के सैनिकों के हुलिया रखने की परंपरा भी इन्होंने ही शुरुआत की थी भ्रष्टाचार को रोकने के लिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी याद रखिएगा। इसके अलावा अलाउद्दीन खिलजी की हम बात करते हैं तो याद रखिएगा इन्होंने उत्तर भारत पर अभियान करने के लिए उलूग खां और नुसरत खां को भेजा था, जबकि दक्षिण भारत में अभियान के लिए मलिक काफूर को भेजा था। ठीक है, तो इस प्रकार से ये प्रशासनिक से भी क्वेश्चन अच्छे बनते हैं। ठीक है, यहां पर जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपके सामने तीन नंबर जलालाबाद, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन। अब ये तो आपके रीजनिंग वगैरह आ गई। हाँ, ये एक और क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है, लीजिए क्वेश्चन नंबर है ग्यारह। कई बार ये भी क्वेश्चन पूछा गया है आपके सामने। हाँ लीजिए, इसका आंसर क्या है? पूछा जा रहा है कि फतेहपुर सीकरी की किस इमारत को पर्सी ब्राउन ने स्थापत्य कला का मोती कहा है? यानी फतेहपुर सीकरी आप सब जानते हैं कहां पर है, तो यूपी के अंदर। और फतेहपुर सीकरी किसने बसाया था, तो भी याद रखिएगा अकबर ने। और याद रखिएगा अकबर और दादू दयाल, अकबर और दादू दयाल दोनों की जो मुलाकात है वो भी कहां पर हुई थी, याद रखिएगा फतेहपुर सीकरी में। तो फतेहपुर सीकरी की ऐसी कौन सी इमारत है जिसको पर्सी ब्राउन ने स्थापत्य कला का मोती कहा है? तो ऑप्शन है तुर्की सुल्ताना का महल, पंच महल, बुलंद दरवाजा या इबादत खाना। तो याद रखिएगा option number A is correct answer है तुर्की सुल्ताना का महल। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक, अगला देखिए, अगला है आपके सामने क्वेश्चन नंबर तेरह। क्या कह रहा है? पूछा जा रहा है आपके सामने कि सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस के किस अधिवेशन में कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए थे? हरिपुरा, कलकत्ता, नागपुर और लाहौर। देखिए वैसे सुभाष चंद्र बोस की हम बात करें कांग्रेस के, तो इन्होंने दो अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, दो अधिवेशन की, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। बट कौन कौन से दो अधिवेशन हैं? एक तो है हरिपुरा और एक है याद रखिएगा त्रिपुरी, हरिपुरा और त्रिपुरी। लेकिन यहां पर आप देखेंगे ऑप्शन एक ही है, कौन सा? हरिपुरा। याद रखिएगा हरिपुरा कहां पर है, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट याद रखिएगा गुजरात। ठीक है, और सुभाष चंद्र बोस ने जो अध्यक्षता की है हरिपुरा के अंदर, आप कमेंट करके बताना ये कांग्रेस का कौन सा अधिवेशन था? 1936, 37, 38 या फिर 39 क्योंकि ये वही अधिवेशन है जहाँ पर देसी रियासतों में जो चल रहे प्रजामंडल हैं, याद रखिएगा उनको समर्थन प्रदान किया था। ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने, लीजिए। अगला क्वेश्चन है कि वीर भारत सभा की स्थापना से संबंधित क्रांतिकारी कौन था, बताइए। Very very important Veer Bharat Sabha, Veer Bharat Sabha की स्थापना से संबंधित क्रांतिकारी बाल मुकुंद बिशा, अर्जुनलाल सेठी, माणिक्यलाल वर्मा या केसरी सिंह बारहठ। देखिए बाल मुकुंद बिसा की आप बात करेंगे तो याद रखिएगा इन्हें राजस्थान का जतिन दास कहा जाता है, राजस्थान का जतिन दास। बाल मुकुंद जो बिस्सा है, याद रखिएगा इनकी जो मृत्यु है वो जयपुर जेल के अंदर भूख हड़ताल से हुई थी 1942 में, इसीलिए इनको क्या कहा गया है, राजस्थान का जतिन दास। वैसे बाल मुकुंद जो बिस्सा है उनका जो जन्म है वो 1908 के अंदर याद रखिएगा पीलवा गाँव में हुआ था। ठीक है, अर्जुनलाल सेठी आप सब जानते ही हैं कि अर्जुनलाल सेठी के बारे में अर्जुनलाल सेठी ने एक कथन कहा था, कहते हैं कि जब इनको चोमू, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट, चोमू ठिकाने का जिलाधीश नियुक्त किया गया था माधो सिंह द्वारा, माधो सिंह कौन सा, सेकंड, तब इन्होंने कहा था कि यदि अर्जुनलाल नौकरी करेगा तो फिर इन अंग्रेजों को भारत से बाहर कौन निकालेगा। बड़े ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। माणिक्यलाल वर्मा याद रखिएगा, जिन्हें आप मेवाड़ का गांधी कहते हैं, माणिक्यलाल वर्मा, जिनकी पुस्तक भी है, याद रखिएगा, मेवाड़ की वर्तमान अवस्था, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ठीक है, और यहां पूछा गया वीर भारत सभा की स्थापना, याद रखिएगा केसरी सिंह बारहठ, लेकिन पूछा जाए कब की गई थी तो 1910 में, और कहां पर की गई थी, याद रखिएगा कोटा में। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं। वीर भारत सभा 1910 कोटा, केसरी सिंह बारहठ। और केसरी सिंह बारहठ आप सब जानते हैं ये वही है जिन्होंने मेवाड़ के महाराणा जो फतेह सिंह है वो आपके लॉर्ड कर्जन के दरबार में जा रहे थे 1903 में, उनको रोकने के लिए तेरह सोरठे लिखे थे, जिन्हें इतिहास में क्या कहा गया है, चेतावनी रा चुंगटिया, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर है आपके सामने पंद्रह। पूछा जा रहा है मुद्रा राक्षस और देवी चंद्रगुप्तम के रचयिता कौन थे, शूद्रक, कालिदास, वसुबंधु या विशाखदत्त। तो आप सब जानते हैं कि सर इसके जो लेखक है वो है आपके विशाखदत्त। मुद्रा राक्षस और याद रखिएगा देवी चंद्रगुप्तम के रचयिता कौन है, विशाखदत्त। ठीक है, लीजिए अगले क्वेश्चन की हम बात करते हैं।
ये लीजिए, एक कमेंट है आपके सामने, काफी अच्छा है, काफी अच्छा क्वेश्चन भी है ये। क्या पूछा जा रहा है देखिए, पूछा गया है कि विदेशी शासन कितना भी अच्छा क्यों ना हो, वे स्वराज की बराबरी नहीं कर सकता। इस कथन में किसके विचार अभिव्यक्त होते हैं? किसने कहा था कि विदेशी शासन चाहे कितना भी अच्छा हो, लेकिन वो स्वे रोजगार की बराबरी नहीं कर सकता? राजा राममोहन राय, स्वामी विवेकानंद, बाल गंगाधर तिलक, स्वामी दयानंद सरस्वती जी। याद रखिएगा ये जो कोटेशन है ये किनका है? स्वामी दयानंद सरस्वती जी का, याद रखिएगा। और ये जो स्वामी दयानंद सरस्वती जी हैं, याद रखिएगा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अच्छा, ये राजस्थान कब आए थे, ये भी क्वेश्चन एक बार पूछा गया। राजस्थान में सर्वप्रथम कब और कहाँ आए थे? याद रखिएगा अठारह सौ पैंसठ के अंदर पहली बार ये करौली आए थे स्वामी दयानंद सरस्वती जी। याद रखिएगा इनकी मृत्यु जो है वो भी 30 अक्टूबर अठारह सौ तिरासी के अंदर दीपावली के दिन, याद रखिएगा कहां पर हुई थी? अजमेर में हुई थी, याद रखिएगा। स्वामी दयानंद सरस्वती जी द्वारा एक ग्रंथ लिखा गया है जिसका नाम है सत्यार्थ प्रकाश। याद रखिएगा ये जो सत्यार्थ प्रकाश है इसकी जो रचना है वो 1875 के अंदर हुई थी। इसका पहला भाग अजमेर में लिखा गया था, लेकिन इसको पूर्ण कहाँ लिखा गया था? याद रखिएगा उदयपुर में। और उस समय मेवाड़ के महाराणा कौन थे? सज्जन सिंह, याद रखिएगा। और स्वामी दयानंद सरस्वती जी द्वारा ही, याद रखिएगा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कौन से समाज की स्थापना की गई थी? आर्य समाज की। और आर्य समाज की जो स्थापना है वो 10 अप्रैल 1875 कहाँ पर की गई थी? तो याद रखिएगा मुंबई का गांव है गिरगांव, मुंबई के गिरगांव में की गई। और एक अच्छा क्वेश्चन, आर्य समाज का जो मुख्यालय है वो याद रखिएगा 1877 में कहाँ हुआ था? लाहौर बनाया गया, ये भी याद रखिएगा। ठीक है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। एक आप स्वामी दयानंद सरस्वती जी का नारा कौन सा था ये आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। ठीक है, स्वामी दयानंद सरस्वती जी का नारा कौन सा था ये आप कमेंट करके जरूर बताइए। ठीक है, चलिए तो ये था आज का हमारा सेशन जिसके अंदर हमने कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के बारे में चर्चा की। लगातार सेशन जारी रहेगा। बस जितने भी आरपीएससी द्वारा जो पेपर करवाए गए हैं उन सभी का हम नवीनतम पैटर्न के आधार पर solution करेंगे। ठीक है, तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।